नमस्कार, NAGPUR_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं नागपुर की विविध हलचल पर।
अन्याय, अत्याचार और युद्ध जैसे विनाशकारी कृत्यों के माध्यम से समाज को विनाश के रसातल में धकेलने के बजाय भगवान गौतम बुद्ध द्वारा दिखाया गया शांति का मार्ग समाज के हित में है। इस आशय का संदेश केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी द्वारा आयोजित सांसद सांस्कृतिक महोत्सव के छठे दिन बुधवार को ईश्वर देशमुख कॉलेज के प्रांगण में मंचित आम्रपाली नाटक ने दिया। 450 से अधिक कलाकारों की भागीदारी के साथ महानाट्य में नृत्य, तलवारबाजी और आतिशबाजी के प्रदर्शन ने दर्शकों का दिल जीत लिया। इसका निर्देशन हर्ष कुमार यादव द्वारा किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत कांचन गडकरी और अन्य गणमान्य व्यक्तियों द्वारा दीप प्रज्वलन कर की गई। इस अवसर पर पूर्व विधायक प्रोफेसर जोगेंद्र कवाड़े, पूर्व विधायक Nana Shyamkule, advocate Sulekha Kumbhare, doctor Chandrashekhar Meshram, doctor Puran Chandra Meshram, professor Sanjay Dudhe, उपायुक्त समाज कल्याण सिद्धार्थ गायकवाड़, सहायक आयुक्त समाज कल्याण बाबा साहेब देशमुख, धर्मपाल मेश्राम, संदीप जाधव और नाटककार प्रेम कुमार उके का स्वागत किया गया। बौद्ध धर्म के इतिहास में धर्म के प्रचार प्रसार में बहुत से लोग शामिल थे। इनमें से कुछ महिलाएं भी प्रमुख थी। उन्हीं में से एक थी आम्रपाली। आम्रपाली का बौद्ध धर्म के प्रचार एवं प्रसार में अत्यंत महत्वपूर्ण योगदान रहा। महामेट्रो द्वारा यात्री सेवा के लिए संचालित मेट्रो ट्रेन रेल यात्रियों के लिए और अधिक सुविधाजनक बनते जा रही है। खापरी और रजनी रेलवे स्टेशन से जुड़ने के बाद अब मेट्रो ट्रेन सेवा शीघ्र ही नागपुर रेलवे स्टेशन के पूर्वी द्वार से जुड़ने जा रही है। हाल ही में महामेट्रो ने रीच टू की इक्का लाइन पर सीताबर्डी इंटरचेंज से वैष्णोदेवी चौक मेट्रो स्टेशन के बीच पहला टेस्ट रन सफलतापूर्वक पूरा किया। महामेट्रो की ओर से पूर्वी द्वार के बहुत करीब मेट्रो का रेलवे स्टेशन बनाया गया है। इस मेट्रो स्टेशन के माध्यम से शहर के बीचों बीच बने नागपुर रेलवे के स्टेशन को मेट्रो को जोड़ दिया गया है। इक्का लाइन पर Nagpur railway station metro station का निर्माण भी लगभग पूर्ण हो गया है। इस मेट्रो स्टेशन से परिवहन के लिए बड़ी संख्या में नागरिकों को फायदा होगा। खास बात यह है कि भारतीय रेलवे से यात्रा करने वाले यात्री नागपुर रेलवे स्टेशन पर उतरते ही मेट्रो ट्रेन से इच्छित स्टेशन तक यात्रा कर सकेंगे। संतरा मार्केट के निकट ही नागपुर रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर 8 से महामेट्रो का स्टेशन जुड़ा है। अब यात्रियों को इस सुविधा के चलते काफी आसानी होगी। नागपुर रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर 8 से मेट्रो स्टेशन के प्लेटफॉर्म तक पहुंचने के लिए एस्केलेटर की व्यवस्था की गई है। मेट्रो स्टेशन के दोनों ओर उत्तर और दक्षिण आगमन और प्रस्थान की व्यवस्था की गई है। टिकट काउंटर और स्टेशन नियंत्रण कक्ष थर्ड फ्लोर पर बनाए गए हैं। मेट्रो स्टेशन की विशेषताएं इस प्रकार है।
बेसमेंट में आपातकालीन अग्निशमन टैंक, विकलांग व्यक्तियों के लिए लिफ्ट की सुविधा, बिजली आपूर्ति के लिए यूपीएस के साथ डीजल जनरेटर, डीजी प्रणाली, कॉनकॉर्स और प्लेटफॉर्म पर यात्री घोषणा प्रणाली, वर्षा जल संचयन, कॉनकॉर्स स्तर स्वच्छता सुविधाएँ, बच्चों के लिए देखभाल कक्ष, कॉनकॉर्स क्षेत्र में व्यावसायिक उपयोग के लिए दुकानों के लिए जगह। पूरे स्टेशन की निगरानी सीसीटीवी कैमरों के माध्यम से की जाएगी। महिला पतंजलि योग समिति मध्य भारत, दक्षिण भारत द्वारा आयोजित तीन दिवसीय राष्ट्रीय कार्यकारिणी बैठक नागपुर में आयोजित की गई। बैठक के समापन दिवस पर प्रमुख अतिथि कांचन गडकरी को महिला केंद्रीय प्रभारी साध्वी देवप्रिया ने शॉल श्रीफल देकर सम्मानित किया। महिला पतंजलि राज्य समिति ने साध्वी देवप्रिया का सरस्वती मूर्ति देकर सम्मान किया। कांचन गडकरी ने महिलाओं को एकत्रित कुटुंब पद्धति एवं परिवार में माता पिता अपनी अहम भूमिका बच्चों के प्रति कैसे निभाए, इन मुद्दों पर विशेष मार्गदर्शन किया। साध्वी देवप्रिया ने तीन दिवसीय राष्ट्रीय कार्यकारिणी बैठक में महिलाओं के लिए योग के महत्व पर मार्गदर्शन किया। साध्वी देवप्रिया ने तीन दिवसीय कार्यशाला में प्रातः काल में योग, यज्ञ करवाया और महिलाओं को अपने सद्विचारों से प्रेरित किया। कार्यक्रम के आयोजन में यशपाल आर्य, स्नेहलता आर्य की अहम भूमिका रही। साथ में महिला पतंजलि योग समिति महाराष्ट्र टीम का योगदान रहा। इस बैठक में इसमें सम्मिलित प्रतिभागी राज्यों में महाराष्ट्र, मुंबई, मध्य प्रदेश, गुजरात, गोवा, कर्नाटक, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ की महिला पतंजलि योग समिति योगिनी बहनों ने सक्रिय रूप से हिस्सा लिया। तथागत बुद्ध विहार परिसर में डॉक्टर आम्बेडकर फाउंडेशन भारत सरकार, नई दिल्ली और रत्न बहुउद्देशीय संस्थान कुकड़े लेआउट नागपुर द्वारा संत नामदेव महाराज की जयंती बड़े उत्साह के साथ मनाई गई। इस अवसर पर संजय पवार एवं मुख्य अतिथि एवं मार्गदर्शक अनिकेत कुत्तरमारे उपस्थित थे। कार्यक्रम की शुरुआत 8 से 28 वर्ष के आयु वर्ग के छात्रों के लिए संत नामदेव महाराज के जीवन कार्य विषय पर निबंध एवं चित्रकला प्रतियोगिता के आयोजन से हुई। इस प्रतियोगिता में 200 विद्यार्थियों ने भाग लिया। इसके बाद वृक्षारोपण किया गया। संत नामदेव महाराज की जीवनी और उनके मौलिक कार्यों को जन जन तक पहुँचाने के लिए लीना दामगाड़गे, पुष्प बौद्ध, सरोज गढ़पायले, सुधा धाबर्डे, सुकेशनी लोखंडे ने संत नामदेव महाराज के जीवन कार्यों पर उत्कृष्ट मार्गदर्शन और ज्ञान प्रदान किया। बहुजन रंगभूमि और सांचा द्वारा सामाजिक नाटक और गीत भी प्रस्तुत किए गए। तत्पश्चात प्रतियोगिता में भाग लेने वाले विद्यार्थियों को प्रशस्ति पत्र एवं विजेताओं को पुरस्कार देकर कार्यक्रम का समापन किया गया। कार्यक्रम में बड़ी संख्या में नागरिकों ने हिस्सा लिया। कार्यक्रम का संचालन संस्थान के अध्यक्ष सुधीर राउत ने किया और शेखर गजभिये ने धन्यवाद ज्ञापित किया। कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए निशिकांत मानवटकर, शशिकांत फुलजले आदि ने अथक परिश्रम किए। ढाई साल बाद शुरू हुए जिला परिषद स्कूलों के विद्यार्थियों की शैक्षिक मोर्चे पर मदद करने के उद्देश्य से वस्तुनिष्ठ अध्ययन के लिए पचहत्तर शिक्षकों को पदोन्नत किया गया है। ये केंद्र प्रमुख वहाँ के छात्रों की क्षमता, मानसिकता और वर्तमान स्थिति का अध्ययन करने के बाद अपनी रिपोर्ट देंगे।
नागपुर जिला परिषद के शिक्षा विभाग ने स्कूलों में छात्रों की दीर्घकालिक उपस्थिति का अध्ययन किया है और एक पर्यवेक्षी प्रणाली की आवश्यकता महसूस की है। अतः विद्यालयों के पर्यवेक्षण की पर्याप्त व्यवस्था होनी चाहिए, जिसमें मुख्य शिक्षा विस्तार अधिकारी के पद पर आसीन व्यक्ति को पर्यवेक्षण प्रणाली की ज़िम्मेदारी सौंपी गई हो। जिला परिषद ने ग्रामीण क्षेत्रों के सभी स्कूलों को शुरू कर दिया है और छात्रों की उपस्थिति बढ़ रही है। कोरोना ने लंबे समय के लिए स्कूल बंद किए, ऐसे में ज़रूरी है कि बच्चों को हुए शैक्षणिक नुकसान की भरपाई की जाए। बच्चों में न्यूनतम सीखने की क्षमता प्राप्त करने के लिए गुणवत्तापूर्ण गतिविधियाँ करना अत्यंत आवश्यक हो गया है। सिंधी समाज का शिष्टमंडल पूर्व नगर सेवक वेद प्रकाश आर्य और सुरेश जग्यासी के नेतृत्व में पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत से सिंधी समाज के विस्थापित लोगों को मालकियत के पट्टे देने की मांग के संदर्भ में मिला। उन्होंने मांग की कि सिंधी समाज के लोग जो करोड़ों रुपयों की संपत्ति पाकिस्तान में छोड़कर बेघर हो गए थे, उस संपत्ति का मुआवजा आज तक सिंधी समाज को नहीं मिला है। इसलिए सिंधी समाज को जो ज़मीन लीज पर दी गई है, उस ज़मीन पर रहने वालों को मालकियत के पट्टे दिए जाए। पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने प्रतिनिधिमंडल को आश्वासन दिया कि वे सिंधी समाज की पीड़ा और परिस्थितियों को अच्छी तरह जानते हैं। वे सिंधी समाज के लोगों को जल्द से जल्द ये पट्टे दिलवाएँगे और जरीपटका, मेकोसाबाग, खामला में एक कैंप का भी आयोजन करवा देंगे। इस अवसर पर दयाल चांदवानी, जीतू केवल रामानी, जगदीश खुशालानी, ठाकुर जग्यासी, राजू सावलानी, किशन बालानी, दिलीप हेमराजानी, दिलीप सावलानी, ठाकुर जेठवानी, राजू धनवानी, थावर लालवानी, अमर दरियानी, नरेश भोजवानी, नरेश लहरवानी आदि उपस्थित थे। किसी भी प्रकार की विषाक्तता के मामले में विष की प्रकृति को समझे बिना केवल जानकारी और विषाक्तता के बाद के लक्षण के आधार पर ही निदान किया जाता है। कुछ मामलों में सफलता प्राप्त होती है, लेकिन इसकी सही जानकारी की कमी के कारण विषाक्तता के कई मामलों में मौत हो जाती है। इस मुद्दे को लेकर महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना की ओर से संभागीय आयुक्त प्राजक्ता लवंगारे वर्मा को एक ज्ञापन सौंपकर मांग की है कि नागपुर में इस प्रकार की जाँच करने के लिए एक प्रयोगशाला स्थापित की जाए। मनसे के प्रदेश महासचिव हेमंत गडकरी की मौजूदगी में संभागीय आयुक्त को ज्ञापन सौंपकर इस मुद्दे पर चर्चा की गई। गडकरी ने कहा कि ऐसे केंद्र केरल और तमिलनाडु में उपलब्ध है, लेकिन अभी तक प्रगतिशील महाराष्ट्र में नहीं है। मनसे ने संभागीय आयुक्त से कहा कि विष निरीक्षण केंद्र राज्य की उपराजधानी नागपुर में स्थापित किया जाना चाहिए। संभागायुक्त ने प्रतिनिधिमंडल को आश्वासन दिया कि वे इन मुद्दों पर पूरा ध्यान देंगे। इस अवसर पर सचिव घनश्याम निखाड़े, महिला सेना की जिलाध्यक्ष कल्पना चौहान, मंडल अध्यक्ष पिंटू बिसेन, एमएनवीएस के उपजिलाध्यक्ष गौरवपुरी आदि पदाधिकारी तथा कार्यकर्तागण उपस्थित थे। विदर्भ के स्टेशनर्स व्यापारियों की एकमात्र व अग्रणी संस्था Vidarbha pen and stationers association द्वारा हाल ही में जगनाड़े चौक स्थित एक होटल में दीपावली स्नेह सम्मेलन कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता एसोसिएशन के अध्यक्ष अर्जुन दास आहूजा ने की।
कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष अश्विन मेहाडिया व विशेष अतिथि के रूप में Messrs Soni polymer private limited के संचालक प्रकाश सोनी व शरद ठोमरे तथा एनवीसीसी के अन्य पदाधिकारी सर्वश्री फारूक अकबानी, सचिन पुनियानी, राजवंत पाल सिंह तुली, हेमंत सारडा उपस्थित थे। सर्वप्रथम लक्ष्मी माता को माल्यार्पण करते हुए दीप प्रज्वलन कर कार्यक्रम का शुभारंभ हुआ। सभी अतिथियों का सत्कार शॉल, श्रीफल व पुष्पगुच्छ देकर किया गया। एसोसिएशन के अध्यक्ष अर्जुनदास आहूजा द्वारा प्रस्तावना देते हुए उपस्थित सभी अतिथियों का हार्दिक अभिनंदन करते हुए दीपावली की शुभकामनाएं दी व एसोसिएशन की गतिविधियों की समस्त जानकारी देते हुए कहा कि कोरोना महामारी के कारण पिछले दो वर्षों में स्टेशनरी व्यवसाय को काफी कुछ झेलना पड़ा। अब धीरे धीरे स्कूल खुल रहे हैं, अतः हमें वापस कारोबार सुचारू रूप से चलाना चाहिए। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण नागपुर महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक रहेगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी है। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। महाराष्ट्र औद्योगिक विकास निगम के अंतर्गत जिले के विभिन्न क्षेत्रों में उद्योग समूह का विकास किया गया है। शहर के निकट बुटीबोरी, हिंगना और वाड़ी जैसे औद्योगिक क्षेत्रों में स्थित समूहों को मनपा सभी सुविधाएं उपलब्ध कराए और शहर की रेटिंग बढ़ाए। ये उद्योग उन बेरोजगारों को रोजगार के अवसर प्रदान करेंगे जो कोविड के कारण रोजगार से वंचित है। प्राथमिकता के आधार पर स्थानीय लोगों को रोजगार के अवसर उपलब्ध कराए, इस आशय के निर्देश कलेक्टर आर विमला कलेक्ट्रेट में आयोजित जिला उद्योग मित्र समिति की बैठक में अपर कार्यपालन अधिकारी कमल किशोर फुटाने, औद्योगिक विकास निगम के कार्यपालन यंत्री ए के श्रीवास्तव, कार्यपालन यंत्री राजेंद्र गिरी, जिला सैनिक कल्याण अधिकारी स्मिता खरपकर, दिलीप जोगावे, बीएमए सदस्य प्रशांत मेश्राम, पीके पाटिल, सुरेश राठी, योगेश धर, रामेश्वर कुरंजेकर, रोहित अग्रवाल, मेहरकर उपस्थित थे। कलेक्टर ने कहा कि वाड़ी औद्योगिक क्षेत्र में सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट जल्द से जल्द शुरू किया जाए ताकि तालाब के पानी को दूषित होने से बचाया जा सके। साथ ही कीचड़ हटाने की प्रक्रिया शुरू की जाए। अंबाझरी के पास नाले पर एसटीपी लगाना जरूरी है। नागपुर के छात्रों ने अनोखे अंदाज में महान गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन को श्रद्धांजलि दी। नागपुर शहर के चिटनिस पार्क में लगभग 5000 छात्रों ने एक साथ बे एक बे का पाठ किया और देशभक्ति के संदेश के साथ गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन को आदरांजलि दी। नागपुर शहर में आयोजित ये अनूठा आयोजन चर्चा का विषय बन गया है और देश में पहली बार इतने बड़े पैमाने पर सामूहिक वाचन किया गया है।
महान गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन की जयंती राष्ट्रीय गणित दिवस के अवसर पर नागपुर महानगर पालिका, अग्रसर फाउंडेशन, मनीबी इंस्टीट्यूट और दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र द्वारा ये सामूहिक पाठ कार्यक्रम संयुक्त रूप से आयोजित किया गया। इस अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी, उप महापौर मनीषा धावड़े, मनपा में नेता प्रतिपक्ष तानाजी वनवे, निदेशक दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र दीपक खिरवाड़कर, पुलिस आयुक्त मितेश कुमार, अग्रसर फाउंडेशन की शिवानी दानी वखरे आदि उपस्थित थे। मुस्लिम यूथ लीग नागपुर के प्रतिनिधि मंडल ने पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत को विविध मांगों के लिए ज्ञापन सौंपा। महाराष्ट्र में शिक्षा और नौकरियों में मुसलमानों के लिए आरक्षण जल्द से जल्द लागू करने के लिए विधानसभा में आवाज उठाई जाए। आसीनगर चौक टेका नागपुर स्थित इस्लामिक कल्चर सेंटर का निर्माण कार्य जल्द से जल्द पूरा करके जनता के लिए शुरू किया जाए। आसीनगर चौक टेका नागपुर स्थित प्रस्तावित शादी हॉल का निर्माण काम जल्द से जल्द शुरू किया जाए। युवा फुटबॉल खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करने के लिए उत्तर नागपुर में फुटबॉल मैदान व फुटबॉल अकेडमी बनाई जाए। अल्पसंख्यक समुदाय के छात्रों के लिए उत्तर नागपुर में डिजिटल लाइब्रेरी का निर्माण किया जाए। अल्पसंख्यक क्षेत्रों के विकास के लिए विशेष निधि का प्रावधान किया जाए। बुनकरों के लिए उत्तर नागपुर में हैंडलूम व पावरलूम मार्केट हब बनाया जाए। विविध मांगों का ज्ञापन जुबैर खान, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष मुस्लिम यूथ लीग के नेतृत्व व Indian Union Muslim League Maharashtra के प्रदेशाध्यक्ष जनाब असलम खान मुल्ला के मार्गदर्शन में पालक मंत्री को सौंपा गया। इस प्रतिनिधि मंडल में मोहम्मद इरशाद अंसारी, अध्यक्ष मुस्लिम यूथ लीग नागपुर, कामिल बेग, कार्यकारी सदस्य व अन्य पदाधिकारी उपस्थित थे। भारतीय रेलवे द्वारा किसानों की मदद करने तथा देश भर में कृषि उत्पादों की त्वरित ढुलाई सुगम करने के उद्देश्य से महत्वपूर्ण कदम के तहत एवं रेलवे बोर्ड के दिशा निर्देशानुसार किसानों को राहत देने के उद्देश्य से दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे नागपुर मंडल द्वारा मनिंदर उप्पल, मंडल रेल प्रबंधक दपू मरे नागपुर के मार्गदर्शन और विकास कुमार कश्यप, वरिष्ठ मंडल वाणिज्य प्रबंधक के दिशा निर्देशन में कृषि और बागवानी उत्पादों को ले जाने के लिए पुनः एक बार सुबह पाँच से दस बजे छिंदवाड़ा से शालीमार के लिए किसान रेलगाड़ी चलाई गई, ताकि उपज खराबी से होने वाली क्षति से किसानों को राहत देने के साथ साथ ढुलाई में 50 प्रतिशत की छूट से किसानों को लाभान्वित किया जा सके तथा काम लागत पर उपज नए संभावित मार्केट तक पहुँच सके। किसान रेलगाड़ी 21 दिसंबर को सुबह छिंदवाड़ा से शालीमार के लिए रवाना हुई। इस रेल से छिंदवाड़ा से 200 टन आलू हावड़ा के पास अवादा तथा इतवारी से 13 टन प्याज टाटा के लिए बुक किया गया। इस रेल के परिचालन से किसानों और उपभोक्ताओं दोनों को ही फायदा होगा तथा सड़क परिवहन की अपेक्षा रेल मार्ग उनके कृषि उत्पादों की त्वरित ढुलाई सुनिश्चित करने में सहायक सिद्ध होगा। किसी भी खेल या सांस्कृतिक कार्यक्रम के आयोजन के लिए नागपुर महानगर पालिका के खेल समिति की अनुमति लेनी होगी। पंजाबराव देशमुख मेमोरियल हॉल में हुई समीक्षा बैठक में इस निर्णय को पारित किया गया। इस अवसर पर खेल समिति के अध्यक्ष प्रमोद तभाने, उपाध्यक्ष लखन येरावर, शेषराव गोतमारे, अमर बागड़े, उपायुक्त विजय देशमुख, लिपिक जितेंद्र गायकवाड़ आदि मनपा अधिकारी उपस्थित थे।
मनपा की विशेष खेल समिति के अध्यक्ष प्रमोद तभाने ने कहा कि नागपुर महानगर पालिका क्षेत्राधिकार के अंतर्गत किसी भी टूर्नामेंट या सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन मनपा या किसी अन्य संगठन को करना हो तो इसकी सूचना पहले से ही मनपा की खेल एवं सांस्कृतिक समिति को देनी होगी। समिति को शहर में खेल और सांस्कृतिक कार्यक्रमों के आयोजनों के बारे में जानना बेहद जरूरी है। उन्होंने कहा कि इस संबंध में एक प्रस्ताव पारित किया गया है, जिसके तहत ऐसी किसी भी प्रकार के आयोजन के लिए खेल समिति की अनुमति लेना अनिवार्य होगा। नागपुर महानगर पालिका ने उच्च न्यायालय की नागपुर खंडपीठ के निर्देशानुसार नायलॉन मांझे के साथ साथ सिंथेटिक यार्न की बिक्री, संग्रह करने और इस्तेमाल करने पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया है। इस आदेश का उल्लंघन करने पर दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। इसलिए नागपुर महानगर पालिका नागरिकों से अपील कर रहा है कि मकर संक्रांति के दिन पतंग उड़ाते समय नायलॉन मांझा के साथ सिंथेटिक धागे का प्रयोग न करें। मकर संक्रांति के दौरान पतंग उड़ाते समय नायलॉन मांझा या सिंथेटिक यार्न का उपयोग पक्षियों और मनुष्य के जीवन को खतरे में डाल सकता है। नायलॉन मांझा के इस्तेमाल की वजह से कई पक्षियों और नागरिकों को चोट पहुंचती है, कुछ मामलों में जान तक चली जाती है। इस समस्या को सुलझाने के लिए उच्च न्यायालय ने इसके इस्तेमाल पर रोक लगाने का आदेश दिया है। उच्च न्यायालय के आदेश का पालन नागरिकों को करना होगा। मनपा प्रशासन ने शहर में विक्रेताओं के साथ साथ नागरिकों से भी प्रतिबंधित नायलॉन मांझा की खरीदारी, बिक्री और इस्तेमाल न करने की अपील की है। इस आदेश का उल्लंघन करने पर जुर्माना भरना होगा। नागपुर महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने बुधवार को प्लास्टिक पतंग के खिलाफ अभियान जारी रखा। एनडीएस दस्तों ने शहर में 48 पतंग की दुकानों का निरीक्षण किया। इसके अलावा एनडीएस दस्ते ने तीन प्रतिष्ठानों पर कार्रवाई की और बीस हजार का जुर्माना वसूला। उपद्रव खोजी दल ने शहर में 32 प्रतिष्ठानों और मंगल कार्यालयों का निरीक्षण किया। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार और एनडीएस पथक प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में मनपा की टीमों ने ये कार्रवाई की। नागपुर महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने गुरुवार को बगैर मास्क के घूमने वाले 31 गैर जिम्मेदार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की और उनमें से प्रत्येक से पाँच सौ रुपए के अनुसार पंद्रह हजार पाँच सौ रुपए का जुर्माना वसूला। पिछले कुछ महीनों में टीमों ने बयालीस हजार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की और अब तक लगभग दो करोड़ रुपए का जुर्माना वसूला है। शहर में मामले कम हुए हैं, लेकिन कोरोना वायरस से संक्रमण का खतरा अभी भी टला नहीं है। अभी भी अनेक जगहों पर नागरिक सामाजिक दूरी के नियमों की धज्जियां उड़ाते नजर आ रहे हैं। शहरी हिस्सों में बगैर मास्क के नागरिक खुलेआम बाजारों जैसी जगहों पर घूमते हुए नजर आ रहे हैं, जो कि खतरनाक साबित हो सकती है। इसके चलते उपद्रव खोजी दल इस प्रकार के गैर जिम्मेदार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई कर रही है। ऐसी हरकतों से वे खुद के तथा खुद के परिजनों के स्वास्थ्य के साथ साथ समाज और शहर के लोगों के स्वास्थ्य को भी खतरे में डाल रहे हैं। बुधवार को मनपा के उपद्रव खोजी दल ने लक्ष्मी नगर जोन के अंतर्गत आठ, धरमपेठ जोन के अंतर्गत दो, हनुमान नगर जोन के अंतर्गत सात, नेहरू नगर जोन के अंतर्गत दस नागरिक समेत कुल इकतीस नागरिकों पर कार्रवाई की।
बिजली की बचत के लिए नागपुर महानगर पालिका ने ग्रीन विजल फाउंडेशन के सहयोग से तत्कालीन महापौर अनिल सोले के नेतृत्व में शुरू किए गए पूर्णिमा दिवस के अवसर पर इस पहल को एक जनजागृति अभियान का स्वरूप देने का प्रयास किया। पूर्णिमा दिन के अवसर पर सोमवार को मनपा कर्मचारी व ग्रीन विजल के स्वयंसेवकों ने रामनगर चौक में जनजागृति की। पूर्णिमा दिवस पर नागपुर महानगर पालिका की ओर से रात को आठ बजे से नौ बजे तक अनावश्यक बिजली के उपकरणों को बंद करने का आह्वान किया जा रहा है। इसके साथ ही शहर के कई हिस्सों में बिजली बचत के बारे में जनजागृति की गई। रामनगर चौक में ऐसा ही एक जनजागृति अभियान चलाया गया। इस परिसर में व्यापारियों को अनावश्यक उपकरण बंद करने का आह्वान करते हुए ग्रीन विजल के स्वयंसेवकों ने पूर्णिमा दिवस के पीछे के मकसद को अवगत कराया। अखिल भारतीय ग्राहक पंचायत शाखा काटोल की नई कार्यकारिणी नागपुर जिला संगठन मंत्री गणेश शिरोले ने जाहिर की। इस अवसर पर प्रांत सह संगठन मंत्री और नागपुर जिला जनसंपर्क प्रमुख तृप्ति आकांत, प्रांत उपाध्यक्ष संध्या पुनियानी उपस्थित थे। काटोल तालुका संगठन प्रमुख पद पर प्रशांत पाचपोहर, अध्यक्ष पद पर प्रकाश वंजारी, उपाध्यक्ष गंगाधर मातकर, नरेंद्र जावले, सचिव अविनाश बागदड़े, सहसचिव नीलेश रिधोरकर, कोषाध्यक्ष गुणवंत भिसे, सहकोषाध्यक्ष मुरलीधर तिजारे, महिला प्रमुख रेखा मोहोड़, शारदा आलोडे, संगठक ज्ञानेश्वर राजूरकर, संजय करडभाजने, प्रसिद्ध प्रमुख दिनेश निंबालकर, कार्यकारिणी सदस्य रविंद्र गेडाम, योगेशराव हिरुडकर, राजू भैया मोहोड़, हरी गौली कार्यकारिणी जाहिर की गई। इस समय जिला संगठन मंत्री गणेश शिरोले, प्रांत सह संगठन मंत्री व नागपुर जिला जनसंपर्क प्रमुख तृप्ति जी आकांत ने संगठन के कार्य और संगठन की पद्धति और दैनंदिन जीवन में होने वाली चीटिंग, सावधगिरी, जन आंदोलन, पर्यावरण, डिजिटल इंडिया आदि विषय पर प्रकाश डाला। प्रस्ताविक संगठन प्रमुख प्रशांत पाचपोहर ने किया। तालुका अध्यक्ष प्रशांत अर्डक ने मार्गदर्शन किया। पूर्व तालुका अध्यक्ष प्रशांत अर्डक ने अध्यक्ष पद की धुरा नवनिर्वाचित तालुका अध्यक्ष प्रकाश वंजारी को सौंपी। संचालन सोनाली बागदड़े ने किया। आभार नवनिर्वाचित तालुका अध्यक्ष प्रकाश वंजारी ने माना। इस अवसर पर ग्राहक पंचायत के सदस्य बड़ी संख्या में उपस्थित थे।
तो NAGPUR_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।